Praise the Lord! दोस्तों, आस सुबह मैं मैं आपको गवाई से उत्साइद करना चाहूंगा. एक भाई ने बताया कि वो दोनों husband wife कोर्ना positive हो गए थे और वो hospital में admit थे. प्रन्तों, वो डेली रोज सुबह स्याम हमारी प्रात्नों को सुनते और प्रव येश्य मसी से प्रात्ना करते थे. अब उन्होंने बताया कि प्रव येश्य मसी ने हमें पून रूप से चंगा कर दिया है और वो भले चंगे स्वस्त हैं और अपने घर वापस आ गए हैं. मेरे प्रियों जिस प्रकार से प्रव येश्य मसी ने इस भाई इस बहन के जीवन में किया, उसी प्रकार से प्रव आपके जीवन में भी करेंगे. आप भी कोर्ना वाइरस से बिलकुल भी न डरें, आप प्रभु येश्वमसी से प्रातना करें, आपके डेरे के निकट कोई भी दुख, कोई भी बिमारी, कोई भी वाइरस ना आएगा दोस्तों यदि आप हमारे साथ में प्रभु की सेवा में सहभागी होना चाहते हैं, तो आप इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक सेयर करें, अधिक से अधिक लोगों तक पहुँचाएं, ताकि वो लोग भी प्रभु के वचन को सुन सकें, और अपने जीवन में आत के सेवा में सहभागी हो सकते हैं जब आप इस कारे को करेंगे तो प्रवो आपको बहुतायत से आसिसित करेंगे आए हम परमेशो के वचन की ओड़ देखते हैं और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं भजन सहीता एक सो साथ और उसके बीस पद से जहां पर कुछ इस परका यनके अपने वचन को भेज कर चंगा करता है बीमारों को चंगा करता है अपने वचन के द्वारा बाइबिल कहती है निरगमन की किताब उसका पंदरा अध्याई में परमेशो का वचन कहता है कि मैं तुम्हारा चंगा करने वाला परमेशो हूं जितने रोग मिसरियों पर उन में से तुम पर कोई भी न पड़ेगा क्यूंकि मैं तुम्हारा चंगा करने वाला परमेशुर यहुवा हूँ। हमारा परमेशुर हमें चंगा करने वाला परमेशुर है। बीमारियों से चंगा करने वाला परमेशुर है। दोस्तों हम लोग देखते हैं। लुकरष इस करता है तो तू आकर के उसे चंगा कर और जब येशु मस्य उनके साथ में जाने लगा तब सुविदार ने फिर एक और संदेश भेजा कि प्रभु मैं इस योग्या नहीं कि तू मेरे च्छत के तले आए परंतो तू वहीं से वचन कह दे तो मेरा सेवक चंगा हो जाएगा औ और प्रभु येशु मस्य ने वहीं से वचन कहा और उसका सेवक चंगा हो गया मेरे प्रियों हमारा परमेशुर वचन को भेज कर चंगा करता है वचन के द्वारा चंगा करता है दोस्तों यदि आज आप बिमार हैं आज आप बिमार हैं किसी भी रोग से गरसित हैं तो रोड़े खाने से मैं चंगा हो गया हूँ, निश्य है उसने मेरे रोगों को उठा लिया, मेरे दुखों को सह लिया है और उसने हमारे बीच से रोगों को दूर कर लिया इन वचनों को आप अपने लिए कहें रोज सुबैसे हम अपने लिए कहें तब परमेशो का वचन कहता है कि उस गड़े से परमेशो उन्हें बाहर निकालेगा उस मृत्य के गड़े से परमेशर उन्हें बाहर निकालेगा, उस सत्यनास के गड़े से परमेशर उन्हें बाहर निकालेगा, उन मृत्य के रसियों से परमेशर उन्हें छुडाएगा और बाहर निकालेगा, उस बीमारी से परमेशर आपको भी बाहर निकालेगा, चंगा करे तब चाहे आप कितने भी बड़ी बीमारी से क्यों न ग्रसित हों, परन्तु यदि आप परमेश्व के वचन पर भरोसा रखेंगे और इस वचन को रोज सुबह से आम अपने लिए कहेंगे, तो प्रभू आपको बहुत जल चंगा करेंगे, प्रभू आपको उस मृत्य की रस सत्यानास के गड़े से उस मृत्यू से परमेश्व आपको बाहर निकालेंगे और आपको चंगा करेंगे, हम राजा हिजिक्या के बारे में पढ़ते हैं, कि राजा हिजिक्या मरने पर था, परन्तु जो उसने परमेश्व से प्रात्न किया, तो परमेश्व ने उसे फिर से जीवन दे दिया और वो बहुत सालों तक फिर से जीवित रहा क्या हुआ परमेशों ने उसे इस मृत्यू के गड़े से बाहर निकाल दिया उस मृत्यू के तह तक जहां वो पहुंच गया था वहां से परमेशों ने उसे बाहर निकाल दिया उन मृत्य के रसियों को परमेशु ने काट डाला और उसे वहां से बाहर निकाला मेरे प्रियों आज सुभे में मैं आपसे भी कहना चाहूंगा ज़िए आप बीमार हैं आपके परिवार में कोई भी बीमार हैं तो आप प्रभु येशु मसी के पास आएं उससे प्रातना करें तो निश्चय आपको इन सब बातों से चुटकारा देगा इन चंगाई के वचनों को आप अपने लिए कहें तो परमेशु आपको चुटकारा देंगे प्रभु आपको आसीस दे आमीन आईए हम सब मिलकर आज की सुभा में परमेश्वर प्रभु येशु से प्रातना करें और हम आपको उठसाहित करना चाते हैं कि आप भी हमारे साथ मिलकर परमेश्वर से लो लगा कर प्रातना करें अपनी उन बातों के लिए जो आपके लिए मुश्किल और टफ है वो प्रभू आपके लिए आसान करेंगे आईए हम सम्मिल कर प्रात्त करें धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद करते हैं हमारे प्यारे परमेश्वर, एश्वरे और वैवव के वस्त्र पहने वे हमारे याजक, हमारे अधिपती, हमारे राजा, जो सिहासन पर महा महीम के दाहिने विराजमान है प्रभू, तेरा धन्यवाद करते हैं प्यारे परमेश मसी हालेलूया ओ प्रभू तो सर्वशक्तिमान है पिता तो चंगा करने वाला परमेश्वर है दया करने वाला परमेश्वर है पिता अपने लोगों को मृत्यों के गड़े से जीवन देने वाला परमेश्वर है खुदावन निकालने वाला परमेश्वर है प्रभू उस मृत् पर खोद कर बनाने वाले प्रबू हम तेरा धन्यवाद करते हैं, हम बढ़ाई करते हैं प्रबू तेरी तारीफ हो तारीफ कर्भा प्रव यश्व तेरी धन्यवाद करते हैं पुत्रप फ करते हैं तो और मेयुनियोत धन्यवाद देते हैं प्रभू के आपने बीते समय सम्हाल कर रखा, मेरे प्रभू यदि बीते समय हमसे कोई भी गुना गल्ती हुई है जो आपकी नजरों में गलत है, प्रभू हम उन बातों को अंकिकार करके आप से शमा मांगते और कहते हैं प्रभू हमें शमा करें खुद जो आपसे connect हैं प्रभू, जो आप पर विश्वास में बढ़ रहे हैं, प्रभू इन्हें आप bless करें प्रभू जी, हम धन्यवाद करते हैं, इनके जीवनों की उन्नती के लिए पर मेश्वर, अरेक के जीवन में प्रभू आप उन्नती को दे रहे हैं, प्रभू तेरा इश्वर हम तेरा धन्यवाद करते हैं, हम पर दया दिखाने वाले, हमें रोगों से बचाने वाले, हम पर अनुग्रह करने वाले प्रभू तेरा धन्यवाद, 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 आज के पूरे दिन भर में प्रभू हमात की उपस्तिती हमारे साथ में चाहते हैं, इन भाई बहनों के संग में इनके बच्चों के इनके नौजवान और बुजर्गों के संग में चाते इस समय प्रभु जितने भी लोग इखटा हैं इस संगती में इस सुभा की प्रात्ना में प्रभु जेशू आप उन्हें ब्लेस करें आपकी उपस्तिती इनके संग में बन वचन के दुआरा उन्नती दे रहे हैं प्रभु जी हम इस बात को आज जान पाए प्रभु के अपने वचन के दुआरा चंगा करते हैं और गहरे गड़े में जो मृत्यू के गड़े में पाप के गड़े में तेरे लोग पड़े हैं उन्हें आप निकालते हैं अपने वचन क आप हैं परमेश्वर पिता, सच में मेरे प्रबु जिस प्रका तेरा वचन कहता है, आदी में वचन था, वचन परमेश्वर के साथ था, और वचन ही परमेश्वर था, हालेलुया, हाँ मेरे पिता परमेश्वर, तेरा धन्यवाद करते परमेश्वर, हर एक बात में प्रबु जीवन में कोई भी चिंता है, रुकावटे हैं वो दूर हो जाएं, येशु के नाम से प्रभू आप इन्हें खत्रे मुसीबतों से, कोरोना वाइरस से, दुरगटनाओं से बचाएं परमिश्वर, चोटे बच्चों से लेके बड़े बुजर्गों तक को हर एक को अच्छा स स्वास्त दे प्रभू जी और हरेक के संग में आपकी उपस्तिती बड़ी रहे, पाप करने से आप इन्हें बच्चाएं परमिश्वर, हम प्रातन करते आज के वचन के अनुसार, प्रभू जो बीमार है खुदावन, येशु हम एक एक बीमार के लिए प्रातन करते प्रभ बीमारी के विरोध में करते पिता और कहते इसी समय प्रभू तेरा वचन भेज कर प्रभू आप उन्हें चंगा करें पिता, इसी समय आप उन्हें चूले पिता, तेरा वचन उन्हें चूए प्रभू येशु और वो चंगे हो जाएं येशु के नाम से, प्रभू कैंसर की बीमारी निकल जाए ये शुके नाम से, ट्यूमर नस्थ हो जाए ये शुके नाम से, कोरोना वाइरस नस्थ हो जाए ये शुके नाम से, पैरलाइस की बीमारी, पत्री की बीमारी, हार्ट प्रॉब्लम चले जाए ये शुके नाम से, धन्यवाद करते प्रभू, अलसर नस्थ जाएं, रस ओलीटूं हो जाएं, घाठें खुल जाएं हैं, ये शु के नाम से, धन्यवाद करतें प्रभु जिने पिता लएकिने मरी की बीमार का लगाँ है, और जी येशु के नाम से थैंक यू फादर जिने प्रभू प्रभू चमडी के रोग है प्रभू इसकिन डिजीज है प्रभू येशु के नाम से इसकिन डिजीज दूर हो जाए पिता परमेश्वर प्रभू जी जिने पिता परमेश्वर पिंपल्स प्रॉब्लम है पिता येशु के दिवाद करते प्रभू येश्व मसीजिने इस्पाइनल कोड में प्रॉब्लम है पिता जिन्हें हड्डियों का प्रॉब्लम है येश्व के नाम से वो चंगे हो जाएं मेरे कुदा इस समय प्रभू जिने प्रभू फीवर हो रहा है सर्दी जुकाम उखार हो रहा है एश्वारыл कुदा सर के बालों से लेकर पैर के नकुनों तक आप इने छू कर चंगा करें जिनका एरफॉल हो रहे वह न बंद हो यह नहों के नाम रहते जिनके कान कल झाये जो को लही सकते वशु बाते न क्हकें अन्य Wo vers जिनने पिता लंग्स में प्रॉब्लम है, सांस लेने में ब्रिटिंग प्रॉब्लम है, अस्तमा की प्रॉब्लम है, येशु के नाम से वो चंगे हो जाएं, तैंक यू फादर, धन्यवाद परमेशो तेरी चंगाई के लिए खुदा, इसी समय परमेशो यदि आज हम येशु के नाम से वो कारे करने लगें, प्रभु इनकी किड्निया हील हो जाएं, लंग्स हील हो जाएं, पैंक्रियाज हील हो जाएं, स्मॉल इंटिस्टाइन, लार्ज इंटिस्टाइन हील हो जाए येशु के नाम से, प्रभु जिनने कब्स की प्रॉब्लम है, कॉंस्ट व्चन को भेज कर प्रभू आज इस वचन पर हम विश्वास करते खुदा धन्यवाद आज की सुवा में आप इनके संग में होईए प्रभू सब बातों में आप इनकी साहता करें प्रभू जी और खुदा किसी भी भली वस्तु की घटी कमी आपके बेटी बेटियों को नहों जबकी पिता प्रमेश्वे इननों ने आपके राज्ये में अपना बीज भुया है आपके राज्जी की उन्नती के लिए अपने दान को दिया है पिता फलवंत होने पाए सौ गुना फलवंत होने पाए पिता इनके खटे भरे रहें इन पर आशिशे आएं प्रभू इनकी कमाई पर बरकत हो पिता और खुदा अप्रमपार आशिशे इनके जीवन में आजाएं येशु तेरा धन्यवाद सारी बातों में आदर महिमा और जलाल आपको देते वे इन भाई बेनों को भी आपके हाथों में सौपते वे प्रातना येशु के नाम से मांग लेते हैं सुने और ग्रहन करें आमेन आमेन और आमेन